हेलो दोस्तों, Rajwant Singh Mohali property Gurukul channel में आपका स्वागत है। और आज का जो टॉपिक है, if you are not getting adequate growth, या क्या इसका मतलब यह है कि यदि आपकी सही तरीके से ग्रोथ नहीं हो रही, बिजनेस में ग्रोथ नहीं हो रही, ओवरऑल दूसरी पर्सनैलिटी में ग्रोथ नहीं हो रही, तो चेंज द कोर्स। आपने कोर्स चेंज करना है। कोर्स का मतलब अपने काम जो डेली के रूटीन है उसको चेंज करके देखो, डेफिनेटली आपको रिजल्ट मिलने वाला है। पहले मैंने लिखा है change your habits. Change your habits में हमने अपनी जो आदतें हैं, जो हम जिस चीज़ के लिए हम टाइम ज़्यादा ख़राब कर रहे हैं, यदि वहाँ से रिजल्ट नहीं मिलता तो हमें डेफिनेटली वो आदतें हमें बदलनी पड़ेगी। कई लोग यू सुबह उठते हैं, यूट्यूब के ऊपर वीडियो एक से देखने शुरू करते हैं और रात तक वीडियो देखते रहते हैं, कुछ नहीं मिलने वाला वहाँ से। यूट्यूब की वीडियो यदि देखनी है तो हमने हैबिट्स कहाँ स्विच करनी है, जहाँ पर हमें ज्ञान मिलता हो, जहाँ पर हमें हमारी पर्सनैलिटी डेवलप हो रही हो, जहाँ पर हम और तरीके से हम अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर सके, अपना कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ा सके। हमें यदि एंटरटेनमेंट की वीडियो देखते हैं तो हमें कुछ नहीं मिलने वाला, क्योंकि एंटरटेनमेंट के सामने तो हम खुद ही सरेंडर कर देते हैं कि जो वो कह रहे हैं, जो बोल रहे हैं, उन्हीं के इशारों पर हमें हंसना पड़ता है, उन्हीं के इशारों पर हमने इमोशनल होकर आंसू बहाने पड़ते हैं, वो सिर्फ उनके इशारों पर चलते हैं। तो हमें अपनी हैबिट चेंज करनी पड़ेगी जहां हम टाइम खराब कर रहे हैं, और इसको भी देख ध्यान रखना पड़ेगा कि आप टाइम खराब कर रहे हो या टाइम को इन्वेस्ट कर रहे हो। यदि आप टाइम खराब कर रहे हो तो टाइम को इन्वेस्ट करना सीखो। टाइम इन्वेस्ट कहाँ होगा कि आप अच्छी किताबें पढ़े, हैबिट्स में अच्छी किताबें पढ़ने शुरू करो, अच्छे दोस्तों के साथ बैठना शुरू करो, जो आदमी जिन्होंने ग्रोथ की है, और अपना जो टाइम है उसको क्वालिटी टाइम बनाओ। क्वालिटी टाइम बना के लोगों में इन्वेस्ट करो। बेस्ट मिनट एक वन मिनट मैनेजर किताब है, उसमें उसने यही कहा है कि आपका सबसे बढ़िया टाइम कौन सा है जो आप अपने दोस्तों में, लोगों में, अपने संभावित क्लाइंट्स में इन्वेस्ट करते हो। तो हमने इस बात का ध्यान रखना है कि अपना टाइम को खराब नहीं करना। दूसरे नंबर पर get applied knowledge if possible. आपने अप्लाइड नॉलेज लेनी है। अप्लाइड नॉलेज का मतलब है आप जिस फील्ड में काम कर रहे हो, मैं रियल एस्टेट में काम कर रहा हूँ, कोई M L L M L में कर रहा है, कोई और किसी में कर रहा है, कोई एल आई सी में कर रहा है, कहीं भी कोई काम कर रहा है, वहां पर अप्लाइड नॉलेज, अप्लाइड जो यदि आप एल आई सी के एजेंट हो तो एल आई सी के एजेंट के उसके पास जाना है जिन्होंने अपने कस्टमर को कन्वर्ट किया, लोगों को अपने कस्टमर में कन्वर्ट किया। यदि हम अपने आम लोगों को अपने धंधे में, अपने कस्टमर में कन्वर्ट करने में कामयाब हो जाते हैं तो हमारी ग्रोथ है जो वो डेफिनेटली उसमें हमारी आनी शुरू हो जाती है, ऐसी चली जाती है।
फिर हमें कोई नहीं रोक सकता। हमने देखना ये है अप्लाइड नॉलेज इज पावर, ये देखना है, ये मैं बार बार कहता हूँ, नॉलेज इज नॉट पावर. यदि हम किताब पढ़ पढ़ के उसमें रट्टा लगा लेंगे, पूरी किताब हमें याद हो जाएगी, एग्जाम में जाके पूरी की पूरी किताब हम लिख सकते हैं, तो वो इतना फायदा नहीं आपको दे सकती जो आपको अप्लाइड नॉलेज दे सकती है। अप्लाइड नॉलेज का मतलब है प्रैक्टिकल नॉलेज। अब जाओ हमारे पास ट्रेनिंग में जो लोग जाते हैं, ट्रेनिंग में मेरे साथ रहते हैं, तो मैं उनको अप्लाइड नॉलेज ही देता हूँ। अप्लाइड नॉलेज का मतलब जैसे हमने प्रॉपर्टी कैसे खरीदनी है, कैसे उसके टाइटल देखा, कैसे उसमें जो नेगेटिविटी थी, जो लोगों के हिसाब से नेगेटिविटी थी, मैंने उसको कैसे रिमूव किया, कैसे उसको डेवलप किया, कैसे उसको प्रमोट करना है और किस तरीके से सामने वाले बंदे के साथ आँख में आँख डाल के बात करना है। मेरे पास अप्लाइड नॉलेज की वजह से मेरे पास लोग आते हैं। और आपने ये ध्यान रखना है कि आप ज-, जिस भी डिपार्टमेंट में जहां भी कोई काम कर रहे हो, जो भी काम कर रहे हो, जिसके पास अप्लाइड नॉलेज है, उन दोस्तों को अपना दोस्त बनाने की कोशिश, चाहे आपको उनके मतलब किसी तरीके से उनके नीचे भी लगना पड़े। मैं नीचे लगने का मतलब ये नहीं है कि आप उनके झाड़ू पोछा लगाना है, मतलब नीचे लगने का मतलब है यदि आप उनको उनकी दो बातें सुन भी लोगे, फालतू की सुन भी लोगे, आपको वो बंदे पसंद भी नहीं है, तो भी आपने उनसे नॉलेज के लिए जाना है। जहां से बेस्ट चीज मिले हमें वहां पर जाना ही है। और मैंने अगला लिखा change your friend circle if necessary. सबसे सबसे खतरनाक बात, भाई हम काम कर रहे हैं, कोल्लू का बैल है, कोल्लू का बैल है, 24 घंटे घूम रहा है, 24 घंटे घूम रहा है और पहुंचता कहीं में नहीं है। तो हमने कोल्लू का बैल की बजाय लंबी रेस का घोड़ा बनना है। लंबी रेस का घोड़े का मतलब है कि हमने एक जगह से छोड़कर दूसरी जगह, दूसरी मंजिल को हासिल करना है। कोल्लू का बैल तो एक जगह घूमता रहेगा। और ये ज-, यदि आप, आपके दोस्त ऐसे हैं जो वही मतलब 9 से 5 या किसी तरीके के उसी तरीके के रट सिस्टम में फंसे हुए हैं, तो उनको, उनसे आप थोड़ा किनारा करके दूसरी तरफ चले जाना। यदि आप उनके साथ रहोगे तो आपका इमोशनल डिसीजन है ये। इमोशनल डिसीजन का मतलब ये नहीं है कि मैं कहता हूं कि उनको बिल्कुल छोड़ दो, ठीक है, इमोशनली उनके साथ जुड़ना, जुड़े रहो, लेकिन इमोशनल जो, अ, हमारा पक्ष देखा जाता है वो हमेशा कमजोर पक्ष को की तरफ से देखा जाता है, उनको हम कमजोर पक्ष ही मानते हैं। तो आपने ध्यान रखना है कि हमने अपने आप को कमजोर पक्ष में नहीं लेके जाना। एक एग्जाम्पल के तौर पर आप मेरे, मेरे पास आते हैं, 5-7 बंदे रोज, 10 बंदे मेरे पास बैठे रहते हैं, तो मैं कई बार नोट करता हूं कि जो बंदा मेरे को सिखा सकता है उसमें वो कितने बंदे हैं, कम है, तो मेरी ग्रोथ भी रुक जाती है। तो हमने यदि आप एक रूम में सपोज 5 दोस्त बैठे हो और आप ही को बोलने का मौका दिया जा रहा है और लोग आप ही को सुन रहे हैं, तो आप उस रूम को छोड़ के चले जाओ, नहीं तो आपकी ग्रोथ है जो बिल्कुल नहीं होगी। क्योंकि जो सामने बैठे जो आपको सुन रहे हैं, इसका मतलब उनका मेंटल लेवल, उनकी नॉलेज का लेवल, उनका जो सोचने का लेवल आपसे नीचे है।
तभी इसीलिए आपको सुननी है। तो आपने जितनी देर उनको देनी है इमोशनल एंगल से दे दो कि आपके दोस्त हैं यार, आप उनको ट्रेन करना चाहते हो, ठीक है, दे दे सकते हो, लेकिन इमोशनल एंगल के साथ आपने प्रोफेशनल एंगल भी देखना है। उनको जितनी जल्दी हो सके ऐसे सर्कल को छोड़ दो जो ताश खेल रहे हैं, जो शाम को दारू के लिए बुलाते हैं, जो शाम को और कामों के लिए बुलाते हैं, या आप जिनसे कुछ सीख नहीं पाते, उनको जितनी जल्दी छोड़ दोगे तो आप ग्रोथ में फिर ये तीसरा एरो एक और लग जाएगा, ये तीसरा एरो एक और लग जाएगा, और इसको जहां तक मर्जी ले जाओ, फिर आपको यहाँ तक चले जाएगा। तो आपने इन बातों का ध्यान रखना है। ये छोटी-छोटी, छोटे-छोटे नुक्ते हैं ज़िंदगी के, यदि हम इनको ज़िंदगी में उतार लेंगे तो डेफिनेटली हमारी जो ग्रोथ है वो प्रॉपर आ जाएगी, एडिक्वेट हो जाएगी, जिससे हम सेटिस्फाई हो जाएंगे। यदि हम मेहनत भी कर रहे हैं, सेटिस्फाई नहीं है, तो ये वीडियो आपके लिए है। बहुत जल्द नए टॉपिक के साथ आपके सामने होऊंगा, तब तक आप चैनल के साथ बने रहें। Thank you very much.